हेलो एंड वेलकम दोस्तों, दीप Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आपके लिए लेकर आया हूँ 42 इंच tv के लिए एक Android Motherboard है जो कि वन जी बी और एट जी बी वाला वेरिएंट है। ये motherboard दोस्तों आप 42 इंच, 40 इंच और 43 इंच tv के अंदर बहुत ही आसानी से लगा पाओगे। इसको लगाने के बाद आपका tv Android tv बन जाएगा। तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इस motherboard के साथ आपको क्या-क्या मिलेंगे और आपको इसको कैसे इंस्टॉल करना है अपने tv के अंदर। सबसे पहले मैं इसके अंदर से सारी चीज़ों को बाहर निकलता हूं और एक-एक करके आपको दिखाता हूं कि हमें इसके साथ क्या-क्या मिलेगा। देखिए बॉक्स के अंदर से हमें सबसे पहले देखने को मिला एक motherboard जिसका नंबर आप यहां पर देख सकते हो S P three six eight twenty one point five. ये motherboard बहुत दिन से मार्केट से मिलता है, लेकिन हमारे जो official website Deep Electronics lab shop dot in वहाँ पे अवेलेबल नहीं था, लेकिन हमारे पास आज से आपको मिलना शुरू हो जाएगा। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप अगर इस motherboard को परचेस करना चाहते हो, आपने 42 या 40 या 43 इंच tv के अंदर लगा के आप अपना tv को Android बनाना चाहते हो तो जल्दी से जाइए हमारे वेबसाइट पर और इस बोर्ड को ऑर्डर कर दीजिएगा, क्योंकि ये बोर्ड ज़्यादा दिन तक स्टॉक में नहीं रहेगा। लगभग हमारे पास कुछ ही लिमिटेड क्वांटिटी में ये अवेलेबल है। अगर आप चाहते हो तो जल्दी से जाके आप परचेस करिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। अब बात कर लेते हैं कि इसके साथ साथ हमें और क्या क्या मिलेंगे। देखिए इस motherboard के साथ दो पट्टी मिलेंगे जो कि सपोर्ट के लिए है। अगर आप किसी भी tv के अंदर लगाना चाहते हो तो इसके लिए आपको काट करने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये motherboard हमारा यूनिवर्सल टाइप का होता है, तो इसीलिए हमें ये दो चीज़ हमें दिया जाता है इसी motherboard के साथ। सबसे पहले तो आप ये इस साइड लग जाएगा और उसके बाद दूसरा जो हमारा साइड का ये सपोर्टिंग के लिए दिया हुआ, हुआ है ये इस साइड लग जाएगा, जिसके जरिए आप बहुत ही आसानी से किसी भी tv के अंदर लगा सकते हो। आपको कोई भी मॉडिफिकेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद दोस्तों और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस motherboard के साथ आपको यहाँ पे फ्रंट पैनल मिलेंगे, इसका बटन्स और इसका सेंसर वगैरह। उसके साथ साथ एक वाईफाई का एक सेंसर मिल जाएंगे, उसके साथ एक केबल मिल जाएंगे, उसके साथ ही साथ आपको एक स्मार्ट वाला रिमोट भी मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं कि इस motherboard के अंदर हमें क्या-क्या सामान जो है देखने को मिलता है। यहाँ पे तो इस बोर्ड के अंदर हमें दो वोल्टेज सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, 12 वोल्ट और 5 वोल्ट के लिए, यानी कि आप अगर इसके अंदर 12 वोल्ट वाला भी पैनल लगा सकते हो और 5 वोल्ट वाला भी पैनल लगा सकते हो। आप, आप बहुत सारे लोगों के मन में ये क्वेश्चन आ रहा होगा, क्या हम इसको अपने 32 इंच tv के अंदर लगा सकता हूँ या नहीं। देखिए दोस्तों ये बहुत ही आसानी से आप किसी भी tv के अंदर लगा पाओगे, चाहे आप 14 इंच का tv हो, 24 इंच का tv हो, 32 इंच का हो, 40 इंच का हो या 55 इंच का हो। तो आपको सिर्फ ध्यान में देना होगा कि इसका जो पावर सप्लाई सेक्शन है इसका पावर कितना है। देखिए इसके ऊपर लिखा रहता है और नीचे भी लिखा रहता है कि किसी भी बोर्ड का जो आउटपुट पावर सप्लाई होता है और वाटेज कितना है, वो सारे कुछ इसके ऊपर लिखा होता है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसका जो इनपुट का जो पावर सप्लाई सेक्शन है, इसका मैक्सिमम लोड जो कैपेसिटी होता है वो 75 वाट तक ही होती है। इसलिए अगर आपका टीवी 75 वाट से नीचे है तो किसी भी टीवी के अंदर ये लगा सकते हो। दूसरी बात यह है कि दोस्तों हमारा ये Android का कम्बो Motherboard है, यानी कि इसके अंदर हमारा power supply section, main controlling section, उसके साथ बैकलाइट सेक्शन तीनों एक साथ दिया हुआ है। तो इसके अंदर जो बैकलाइट सेक्शन के लिए यहाँ पे दो जैक दिया गया है, इसके अंदर आप 95 वोल्टेज तक इसके अंदर बैकलाइट को लगा सकते हो। यानी कि अगर आप इस Motherboard को किसी ऐसा टीवी में लगाना चाहते हो जिसका बैकलाइट लोड का कैपेसिटी एक सौ से ज़्यादा है, 120, 130, 150 या 200, तो आप इस Motherboard को नहीं लगा सकते। उसके लिए आपको एक एक्सटर्नल बैकलाइट सेक्शन लगाना पड़ेगा। या आप अगर एक ऐसा टीवी के अंदर इस Motherboard को लगाना चाहते हो जिसका बैकलाइट का लोड जो है वो 65 वोल्टेज से कम है, तो वहाँ पर भी आप इस Motherboard को लगा नहीं सकते हो, आपका बैकलाइट जो है जल जाएंगे। इसके लिए आपको एक अलग से बैकलाइट ड्राइवर की ज़रूरत पड़ेगी। ये सारे वोल्टेज के बारे में बताने के बाद आपके मन में और एक सवाल आ रहा होगा कि क्या हम इसको अंदर 3.3 वोल्ट का पैनल लगा सकता हूँ? बिल्कुल लगा सकते हो दोस्तों, लेकिन आपको एक काम करना होगा। यहाँ पे जो हमारा पैनल सप्लाई के लिए 5 वोल्ट दिया रहता है, यहाँ पे आपको 3.3 वोल्ट देना होगा। इसके लिए आपको मॉडिफाई करने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप ये मॉडिफिकेशन का प्रोसेस देखना चाहते हो तो नीचे हमें कमेंट करके बताइए, मैं उसके ऊपर वीडियो बना के आपको दिखा दूंगा कि कैसे एक 5 वोल्ट या 12 वोल्ट अगर किसी बोर्ड के अंदर पहले से सपोर्टेड है और उसके अंदर आप 3.3 वोल्ट का पैनल लगाना चाहते हो तो वो कैसे लगाया जाता है। जो मॉडिफिकेशन का टेक्निक है मैं आपको प्रैक्टिकली ब्लॉक डायग्राम के साथ बता दूंगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि इसके अंदर Android version कितना है। तो इसके अंदर Android 9 version है और आगे आने वालों दिनों में इसके अंदर अपडेट मिलेंगे या नहीं, कंपनी वालों की तरफ से कोई भी हमें अपडेट ऐसा नहीं मिला है। इसलिए आपको जो है इस Motherboard के साथ आपको ऑफिशियली Android 9 version आपको देखने को मिलेंगे, जो कि Android TV के लिए सबसे लेटेस्ट वाला Android version यही है, क्योंकि Android 9 से ऊपर कोई भी ऐसा बोर्ड नहीं है मार्केट में जो कि यूनिवर्सल टाइप का हो। तो इसलिए आप कह सकता हूँ कि इसके अंदर लेटेस्ट वाला Android version इसके अंदर डाला हुआ है। उसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों जो हमारे को सबसे ज़्यादा दिक्कत देखने को मिलती है इसके अंदर पैनल का रेजुलेशन। मान लीजिए आपके पास एक पैनल है जिसका रेजुलेशन है तेरह सौ छियासठ इंटू सात सौ अड़सठ, लेकिन इसके Motherboard के अंदर पैनल रेजुलेशन मैच करा हुआ है उन्नीस बीस दस अस्सी, तो उस समय आप क्या करोगे? तो इसलिए दोस्तों आपको सॉफ्टवेयर करने की कोई भी झंझट नहीं करने पड़ेंगे, क्योंकि इसके साथ हमें बटन कोड वाला ऑप्शन भी देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे ये जो बॉक्स है इसके साथ ही मिला है, तो इस बॉक्स के ऊपर साफ-साफ लिखा हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हो। रेजुलेशन सेट करने के लिए अगर आपको फुल एच डी में सेट करना है उन्नीस बीस दस अस्सी, तो आपको रिमोट के अंदर जो प्रेस करना होगा source plus zero three seven seven on आपको प्रेस करने के बाद आपके इस Motherboard के अंदर हमारा फुल एच डी दस अस्सी वाला रेजुलेशन सेट हो जाएगा। उसके बाद अगर आपके पास तेरह सौ छियासठ वाला पैनल है तो उसके लिए आपको source plus zero three seven seven two press करने होंगे, जिसके बाद हमारा ये motherboard तेरह सौ छियासठ के लिए सेट हो जाएंगे। उसके साथ ही साथ अगर इस बोर्ड को अपने टीवी के अंदर इंस्टॉल करने के बाद आपको मिरर का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, यानी कि अप साइड डाउन, ऊपर साइड नीचे आपको देखने को मिल रहा है, तो उसको सेट करने के लिए भी आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको सर्विस मेनू, उसके बाद तो इसके लिए आपको जाना पड़ेगा सर्विस मेनू में, और सर्विस मेनू में एंटर करने के लिए आपको प्रेस करना पड़ेगा sir source plus eight one five, जिसके बाद आप क्या कर सकते हो, मिरर ऑप्शन चेंज कर सकते हो। सर्विस मेनू में जाके पैनल का सारे डेटा आपको मिल जाएंगे। और उसके बाद दोस्तों सबसे बड़ी खासियत इस बोर्ड में यह है कि आप डायरेक्टली यूट्यूब चला सकते हो, कोई भी परेशानी नहीं होंगे, क्योंकि इसके अंदर आपको वन जी बी और एट जी बी वाला वेरिएंट देखने को मिलता है। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि वन जी बी आपको रैम मिल जाएंगे इसके अंदर, और पाँच सौ बारह जी बी वाला जो रैम है वो थोड़ा सा लैग करता है, यानी कि वो कुछ दिन बाद वो हैंग करने लगता है, लेकिन इसके अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है। इसके अंदर बहुत सारा ऐसा बहुत ही अनोखा फीचर्स दिया गया है। अगर आप इसका इंटरफेस देखना चाहते हो कि इसको लगाने के बाद हमारा टीवी किस तरीके से देखेंगे, इसके अंदर कौन-कौन सी ऐप्स है, हम किस तरीके से इसके अंदर ऐप्स वगैरह डाल सकते हैं, तो इसके बारे में अगर आप जानकारी चाहते हो तो हमारे इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइएगा, आपको सारे जानकारी दिया जाएगा कि इस motherboard को इंस्टॉल करने के बाद आपको किस किस टाइप का फीचर्स जो है इसके अंदर देखने को मिलेंगे। अभी तक इसके ऊपर इस टाइप का वीडियो नहीं देखने को मिलेंगे आपको।
मुझे आशा है कि दोस्तों आपको वीडियो बहुत ही पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आप LCD LED TV motherboard का अपडेट आप देखना चाहते हो, अपडेट के बारे में जानना चाहते हो, तो हमारे Channel को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। और आप में से अगर किसी को भी इस motherboard को परचेस करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है हमारा ऑफिशियल ऑनलाइन स्टोर का, वहाँ पे जाके परचेस कर सकते हो। कुछ लिमिटेड क्वांटिटी में अभी अवेलेबल है। ये motherboard आउट ऑफ स्टॉक होने से पहले जल्दी से परचेस कर लीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए विश you all the best.